बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। श्री महामत कहे ए मोमिनो, ए सातवें पहर की बीतक, अब कहूँ पहर आठवां, ताकि सुनो सिफत, ताकि सुनो। अब कहूँ पहर आठवां। श्री राज पौढ़े पलंग पर। कल की चर्चा में दिन के तीसरे प्रहर में किस प्रकार की लीला होती है, कैसे सुंदर साथ वाणी गायन करके श्री जी को रिझाते हैं। चौथे प्रहर में किस तरह से सुंदर साथ श्री जी से परमधाम चलने की अर्जी करते हैं, किस तरह से पांचवें प्रहर में श्री जी सुंदर साथ को चितवनी भी कराते हैं, उसके बाद कैसे चर्चा शुरू होती है, श्री जी अपनी चर्चा में किन किन विषयों पर प्रकाश डालते हैं, ये सारी बीतक हमने सुनी। और अब आठवें प्रहर की लीला का वर्णन कर रहे हैं। कहते हैं, अब कहूँ पहर आठवां, श्री राज पौढ़े पलंग पर, बानी धाम धनिय की गरजत सब ऊपर। इस समय आठवें प्रहर में, जो कि वैसे देखा जाए तो ब्रह्म मुहूर्त का समय कहा जाता है, सुबह के तीन से छह बजे तक का। श्री जी अपने पलंग पर पौढ़े हुए हैं अथवा लेटे हुए हैं। सुंदर साथ धामधनी की वाणी का गायन करते हैं और इस वाणी की शोभा सर्वोपरि सुशोभित होती है, सबसे ऊपर है। जिन जिन की बारी आती है, बारी वाले गावत फिरती चौकी पर, एक के बाद एक अपनी अपनी बारी में सुंदर साथ आकर के गायन करते हैं। और जिस ब्रह्मवाणी का गायन किया जाता है, महामती श्री लालदास जी इस प्रकरण में उस ब्रह्मवाणी की महिमा बता रहे हैं और कहते हैं, बानी धाम धनीय की ए चौदे तबक हैयात, पहचान भई न काहू को, रूह पिए हयाती हो जात। जिस अक्षरातीत की पहचान आज तक किसी को भी नहीं हो पाई थी। इस ब्रह्मवाणी ने उस अक्षरातीत की पहचान इस तरह से करा दी है माया में कि यदि कोई ब्रह्मात्मा इस ब्रह्मवाणी का रसपान करे तो उसे हयाती अर्थात अखंड के आनंद की प्राप्ति हो जाती है। लेकिन ब्रह्मवाणी के अवतरण होने के पश्चात भी इतने वर्षों तक दुनिया इस ज्ञान से अनभिज्ञ है। आगे क्या कहते हैं? आज लो इन इंड में कबहू काहू सुनी न कान, कई हुए इंड कई होए वही, पर काहू न बोए पहचान। सृष्टि तो प्रवाह रूप से अनादि है। हमें जितना ज्ञान है, इस पृथ्वी को बने हुए ही एक अरब छियानबे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ तेईस वर्ष व्यतीत हो चुके हैं इस पृथ्वी को। इससे पहले कितने ब्रह्मांड बने और भविष्य में कितने होंगे पता नहीं। न इससे पहले कभी जागृत और निज बुद्धि के ज्ञान का अवतरण हुआ था और न भविष्य में होगा, क्योंकि न इससे पहले ब्रह्म सृष्टियों का आगमन हुआ था और न भविष्य में होने वाला है। ब्रजमंडल में ब्रह्म सृष्टियों का आगमन भले ही हुआ, पर वहां ज्ञान की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि राज्य साथ में थे प्रत्यक्ष रूप से। इस जागनी के ब्रह्मांड में ब्रह्मवाणी की आवश्यकता पड़ी और इसकी महिमा इतनी है कि इस ब्रह्मवाणी को सुनने की शक्ति त्रिगुण के पास भी नहीं थी। इस सुनने की ताकत त्रिगुण के न, त्रिगुण को ना होए और नाम किनके लेऊं इन उपरांत सोए। त्रिगुण ब्रह्मा विष्णु महेश, उनके पास भी इस ब्रह्मवाणी को सुनने की शक्ति नहीं है। और जब त्रिगुण में ही नहीं है तो इससे ऊपर और कौन है जिनका नाम लिया जाए। जैसे कहते हैं हाथी के पांव में सबका पांव, यदि त्रिगुण में ताकत नहीं है तो फिर और किसी में भी नहीं होगी। हाँ, ब्रह्म सृष्टियों के आगमन होने से राज्य ने वह ब्रह्मवाणी दी है कि भले ही त्रिगुण के पास उसको सुनने का सामर्थ्य नहीं था, पर इस जागनी के ब्रह्मांड में वही ब्रह्म ज्ञान, वही ब्रह्मवाणी राज्य ने जीवों के लिए भी सर्व सुलभ करा दिया है। जो सुध।
अक्षर ब्रह्म को परम धाम में जागृत अवस्था में भी नहीं थी, वही सुध वही पहचान अब इस ब्रह्मवाणी के माध्यम से जीव सृष्टि को भी प्राप्त हो रही है। परम धाम में कैसे लीला होती है उसका ज्ञान आज प्रत्येक सुंदर साथ ये नहीं देखा जाएगा कि उसके अंदर ब्रह्म सृष्टि है, ईश्वर सृष्टि है, जीव सृष्टि है, पर प्रत्येक सुंदर साथ परम धाम के 25 पक्षों की शोभा को भी जान सकता है, लीला को भी जान सकता है। जबकि राज्य और ब्रह्मात्माओं के बीच में चिदघन आनंद घन स्वरूप के बीच में जो लीला होती थी उसके विषय में अक्षर ब्रह्म को भी ज्ञान नहीं था। हम स्वयं भी कहते हैं कि अक्षरातीत के माहौल में प्रेम इश्क बरतत सो सुध अक्षर को नहीं किन विध के ली करत। तो वह ज्ञान राज्य ने हम सबको दिया और कहते हैं सो रस सागर रेलत कोई ना धरत कान, एक संयोग की रूह पी वही और काहू ना पहचान। रेलने का मतलब है कि सागर की तरह राज्य उमड़ रहे हैं, राज्य के द्वारा ज्ञान का प्रवाह उमड़ रहा है, लेकिन उसको हर कोई ग्रहण नहीं कर सकता। क्या कहते हैं, एक संयोग की रूह पे वही केवल ब्रह्मात्मा ही उस ब्रह्मवाणी का रसपान कर सकती है। वाणी क्या कहती है कि कहती हूं उम्मत को सुनसी सब संसार, सुनने वाले सब हैं। यदि कोई सुन करके भी उस पर उसमें डूब नहीं पाता, उसमें चल नहीं पाता, उसका आनंद नहीं ले पाता, तो हमारी गिनती भी संसार में ही होगी, संसार वालों में ही होगी, क्योंकि हमारी भी अवस्था कैसी है, सुनने वाली या ज्यादा से ज्यादा सुनाने वाली। इस वर्ष दो महीने की बीतक सुनी हमने, इससे पहले हमारे जीवन में हमने कितनी ही बार बीतक सुन ली, कितनी ही वाणी की चर्चाएँ सुन ली, लेकिन यदि हमारी भी अवस्था ऐसी है तो हमारी भी गिनती संसार वालों में ही होगी, क्योंकि ब्रह्म सृष्टियाँ तो उसका आनंद ले लेती हैं। जिस ब्रह्मात्मा को एक बार वाणी की बात पहुँच गई, तो वह राज्य के स्वरूप की पहचान कर लेती है और कहते हैं, और काहू ना पहचान, ब्रह्मात्मा के अतिरिक्त कोई भी इसकी पहचान नहीं कर सकते। ए मेहर किन करी, ए हुई किन ऊपर। इस प्रकार की मेहर करने वाले कौन हैं? राज्य। और किस पर मेहर कर रहे हैं? ब्रह्मात्माओं पर। हाँ, जीव सृष्टि को तो यह अनायास ही प्राप्त हो गई है यह ब्रह्मवाणी। अनायास ही कैसे? जैसे मैंने कुछ दिन पहले की चर्चा में भी उदाहरण दिया था कि जैसे कोई प्रधानमंत्री बनते हैं, इलेक्शन के लिए वो किसी एक चुनावी क्षेत्र से खड़े हुए हैं, ये जरूरी तो नहीं कि सभी लोग एक ही पार्टी को वोट देंगे। वोट देने वाले जो वोटर्स होंगे वो तो कुछ प्रतिशत में होंगे, लेकिन जब विकास होता है तो सबको उसका लाभ मिलता है। जैसे सड़क बनाई गई, उसमें ऐसा थोड़ी होगा कि पहले पूछा जाएगा कि तुमने किस पार्टी को वोट दिया है तभी चलने को मिलेगा, ऐसा नहीं है। यदि गांव में विद्युत पहुंचाई जाती है तो उसका भी लाभ सबको मिलेगा। स्कूल इत्यादि खोलते हैं तब भी उसका लाभ सबको मिलता है। इसी तरह से वैसे तो ब्रह्मात्माओं के आगमन से इस ब्रह्मवाणी का अवतरण हुआ है, पर राज्य ने सबको ब्रह्मवाणी का फल भी दिया है और दूसरा सभी को अखंड मुक्ति प्राप्त करने का अधिकारी भी बना दिया है। हाँ, साथ में ये कर्तव्य जोड़ दिया कि यदि तुम इस ब्रह्मवाणी को पढ़कर इस पर ईमान लाते हो, प्राणनाथ जी के स्वरूप पर ईमान लाते हो, उन पर समर्पित होते हो, तो ब्रह्मात्माओं के जीवों की तरह पहली बहिश्त मिलेगी सत्स्वरूप में। और यदि सुनने के बाद भी ईमान नहीं लाते हो तो उसी हिसाब से आठवीं बहिश्त मिलेगी। ये उन्होंने चुनने का मौका दिया है कर्तव्य बता करके, और अधिकार दिया है कि कोई भी इस कर्तव्य का पालन करके उस अक्षरातीत का दीदार कर सकता है जिसका दीदार कोई नहीं कर पाया था। इस ब्रह्मवाणी के आगमन से पहले कोई भी नहीं कर पाया था। अब कहते हैं, जो पावे ए पटंतर ताकि पल न वृथा जाए। जो इस रहस्य को समझ जाता है, जो इस ब्रह्मवाणी के रहस्य को समझ जाता है, उसका एक पल भी व्यर्थ नहीं जाता, एक पल भी नहीं।
सो इन रस में झीलत ताको और कछु न सुहाए। ऐसी ब्रह्म सृष्टि इसी ब्रह्मवाणी के आनंद में डूबी रहती है, इसके अतिरिक्त और कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। और हम क्या करते हैं कि हम माया के व्यापार का विस्तार करते रहते हैं। यदि व्यापार अभी छोटा होगा तो हम कोशिश करेंगे कि और बढ़ जाए। हमारे जितने भी प्रयास हैं वे सभी प्रयास कहीं न कहीं माया परक और राज्य से विमुख करने वाले होते हैं। कोई भी प्रयास देख लीजिए, हमारा कोई भी ऐसा प्रयास नहीं होता कि अधिक से अधिक समय हम अपनी आत्मा के आनंद के लिए दे पाएं, जबकि सारे के सारे कार्य, चाहे आर्थिक कार्यों से लेकर के पारिवारिक, सामाजिक या व्यक्तिगत, हर कार्य हमें राज्य से विमुख करने वाले हैं। आर्थिक कार्य का मतलब हम माया में अधिक से अधिक धन कमाना चाहते हैं। धन कमाना बुरा नहीं है, पर हम विषयों की पूर्ति के लिए कमाना चाहते हैं, राज्य के लिए नहीं। जैसे राजा राम और झांझन भाई का हमने प्रसंग सुना, बीतक से सीखने वाली बात तो ऐसी ही है ना। राजा राम और झांझन भाई से हमने ये सीखा यदि कि कमाना भी है तो सेवा को लक्ष्य बना करके कि जितना भी कमाया जाए उसमें अपनी आजीविका को छोड़ करके बाकी सारा का सारा सेवा में लगाना है। देखिए, एक वाणी में प्रकरण आता है, मोमिनों की शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत। जो जाहिरी मुसलमान हैं उनमें एक वर्ग ऐसा है जो अपनी आय का चालीसवां हिस्सा दान देता है। अपनी आय का चालीसवां हिस्सा मतलब दो दशमलव पाँच प्रतिशत, ढाई प्रतिशत कह सकते हैं। ये शरीयती मुसलमानों की मैं बात कर रहा हूं। जबकि जो सूफी मत को मानने वाले हैं वो ये कहते हैं कि अपनी आय का चालीसवां हिस्सा अपने लिए रखो और बाकी के का जो उनतालीस हिस्सा है, अर्थात संतानबे दशमलव पाँच प्रतिशत, ninety seven point five percent, ये सेवा में दो। अब हमारी अवस्था देखते हैं, कहने को तो हम हकीकत बहादुर और मार्फत लाल कहलाते हैं, लेकिन हमारी अवस्था उन शरीयती मुसलमानों जैसी भी नहीं है जो कम से कम अपनी आय का दो दशमलव पाँच प्रतिशत तो देते हैं। यदि हजार रुपये कमा रहे हैं तो पच्चीस रुपया समझ लीजिए ना, लाख रुपए कमा रहे हैं तो पच्चीस सौ, लेकिन हम में ऐसा नहीं है। हकीकत और मार्फत की अवस्था तो बहुत दूर की है। यहाँ तो हम सूफी मत, जिसको हम तरीकत ही तो कहते हैं ना, सूफी मत क्या है? तरीकत की बंदगी करने वाले, हम उनकी बराबरी में भी नहीं खड़े हैं। फिर हकीकत और मारिफत की बात हमारे मुख से नहीं किया जाए तो अच्छा है, पर यदि कोई हमें कह दे कि आप जो कर रहे हैं वो तो शरीयती से भी निम्न स्तर का है, कोई हम में से कोई भी अपने आप को हकीकत की अवस्था से नीचे का तो कहना ही नहीं चाहता। ज़्यादा ही चाहेंगे, कहेंगे कि हम तो मार्फत में पहुँच गए हैं, हमें तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन केवल वो शब्दों में सीमित होता है ना। जहाँ मन की बात आती है, मनोरंजन की बात आती है, वहाँ हम कह देते हैं कि आज राज्य का ऐसा हुक्म हुआ है। मैंने बहुत सारे सुंदर साथ के मुख से सुना, उन्हें यदि कुछ खाने की इच्छा होती है तो बोल देते हैं कि आज श्यामा जी ने ये इच्छा की है, आज श्यामा जी को पकौड़े खाने का मन कर रहा है, आज श्यामा जी को पराठे खाने का मन कर रहा है, आज श्यामा जी को ये वाला डाइट चाहिए। इस तरह से बात करते हैं। तो इस तरह की बंदगी से हमारी जागृति नहीं होने वाली। मैं आर्थिक विचारधारा की बात कर रहा था कि जब हम आर्थिक रूप से भी विचार करते हैं या प्रयास करते हैं तो राज्य से विमुख करने वाले ही होते हैं, वहाँ राज्य दूर दूर तक नहीं होते। दूसरा कि पारिवारिक पारिवारिक विचार या प्रयास का मतलब, जैसे मान लीजिए एक निश्चित उम्र में पहुँचने के बाद चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो, उनके मन में विवाह की धारणा आने लगती है। मैं ये नहीं कहता कि विवाह करना गलत है, पर उस समय राज्य कहीं ना कहीं छूट जाते हैं। टारगेट क्या रहता है? मैंने बहुत सारे सुंदर साथ को देखा है और विशेष रूप से बहनों को, क्योंकि पितृ प्रधान पितृसत्तात्मक समाज है, बहनें विवाह कर लेती हैं। विवाह के बाद शुरुआती लगभग लगभग दस साल, दस साल कम नहीं होते, दस साल तक तो वो इस तरह से बंध जाती हैं कि चाह करके भी अपनी आत्म जागृति के लिए ढंग से कुछ नहीं कर पाती। कुछ ही सुंदर साथ हैं जो ऐसी अवस्था में भी राज्य को केंद्र बिंदु में रखे हुए हैं। मैं ये नहीं कहता कि विवाह करने से राज्य नहीं मिलेंगे। देखिए, ब्रजमंडल में सभी ब्रह्मात्माएँ वधुओं के तन में आई थी, है ना? ब्रज वधुओं के तन में सभी विवाहित थी, लेकिन हमारे ऊपर है कि हम उसको बंधन के रूप में लेते हैं या उसको हम आत्म जागृति के पथ पर और आगे बढ़ने का साधन बनाते हैं। लेकिन समाज में देखने में तो यही आता है कि अधिकांश सुंदर साथ उसको बंधन मान लेते हैं, और कई बार होता भी है। मेरे पास एक ऐसी बात आई थी, ऐसा प्रसंग आया था, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। एक बहन है, सुंदर साथ ही है, उसके मन में शादी करने की इच्छा नहीं थी, पर कई बार परिवार का दबाव होता है, परिवार वाले भी सुंदर साथी हैं, तो परिवार वालों ने भी यही समझाया कि हमारे समाज में बहुत सारे, हमारा समाज वैसे देखा जाए तो देवचंद्र जी भी गृहस्थ परिवार में ही हुए हैं, मिहिर राज जी भी कहीं ना कहीं विवाह तो उन्होंने किया ही है, जितने परमहंस हुए उनमें से अधिकांश तो विवाहित ही रहे हैं, ऐसा कह करके उन्हें समझाया गया, वो राजी भी हो गई। फिर जिस सुंदर साथ के घर में रिश्ता गया था उन्होंने सीधे क्या कह दिया कि शादी के बाद आप कार्यक्रमों में नहीं जा सकते, हमारे घर की लड़कियां इस तरह से मंदिरों में आश्रमों में नहीं जाती हैं तो आप भी नहीं जा सकते। लड़की ने कहा कि मेरे मन में इस तरह की सेवा की भावना है, कहने लगे जो भी करना है घर पे करना है, घर के बाहर कुछ नहीं करना है। दोनों परिवार के लोग सुंदर साथ हैं, पर केवल तारतम्य लेने से कोई सुंदर साथ थोड़ी हो जाता है। यदि कोई ऐसा है, चाहे वो परिवार हो चाहे सुंदर साथ हो, ये तो दज्जाल का रूप हो गया ना, जो सेवा से रोक रहा है, जो अध्यात्म से आपको विमुख कर रहा है, आपकी आत्मा के आनंद से विमुख कर रहा है, वो दज्जाल का ही स्वरूप है। तो ऐसी शिकायतें समाज में आती रहती है। हाँ, गृहस्थ जीवन में जाने के बाद भी यदि आप बैलेंस बना सकते हैं, पहली प्रायोरिटी में राज्य को रख सकते हैं, तो जाइए, कोई हर्ज नहीं है। यदि आपको लगता है कि नहीं मुझसे ऐसा नहीं हो पाएगा तो फिर आपकी मर्जी है। पर अधिकांश सुंदर साथ पारिवारिक रूप से माया से बंध जाते हैं और उनका राज्य की तरफ जाने का रास्ता कहीं ना कहीं रुक जाता है, क्योंकि शुरुआत में शुरुआती पांच सात साल छोटे छोटे बच्चे हो जाते हैं, उनको तो क्योंकि एक माँ का जो काम है, माँ की जो ड्यूटी है वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन की है, छुट्टी उसमें नहीं मिल सकती। कई बार मैंने देखा कि अभी इस जागनी यात्रा के दौरान भी सौ, एक सौ पांच अलग-अलग स्थानों में कार्यक्रम हुए, वहां सुंदर साथ बहुत भावुक है।
पर किसी किसी घर में मैंने देखा कि जिस घर में स्वामी जी गए हैं, जिस घर में हम लोग गए हैं, सुंदर साथ सेवा में तो इकट्ठे होते हैं, पर जब चर्चा सुनने बैठने की बारी आती है, अब उस बहन की गोदी में एक बच्चा है, मान लीजिए डेढ़ दो तीन साल का, चर्चा सुनते सुनते बीच में रोने लग जाए तो दूसरे को डिस्टर्ब ना हो इसके लिए वहाँ से हट जाना पड़ता है, मन महसूस करके वहाँ से चले जाना पड़ता है, तो बंधन का कार्य हो जाता है। इसी तरह से ये तो परिवार का हो गया। सामाजिक रूप से भी देखा जाता है कि कई बार लोग नए नए तारतम्य ग्रहण करते हैं, उनको पहचान भी होती है, पर समाज का दबाव उन पर इतना अधिक रहता है कि वो धर्म के मार्ग से विमुख हो जाते हैं और समाज को कहते हैं कि नहीं, हम समाज को नहीं छोड़ सकते। बहुत सारे ऐसे मामले होते हैं। इसमें से कई सुंदर साथ तो आप स्वयं भी भुक्तभोगी रहे होंगे, सामाजिक दबाव का, पारिवारिक दबाव का, आर्थिक दबाव का। तो कहीं ना कहीं राज्य हमसे, हाँ वैसे तो राज्य हमसे विमुख नहीं होते, पर हम ही राज्य से विमुख हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। अब यहाँ क्या कह रहे हैं कि जो ब्रह्म सृष्टि रहस्य को समझाती है, वाणी को समझ जाती है, वह अपने एक पल को भी व्यर्थ नहीं करती, बर्बाद नहीं करती है। और ये ब्रह्मवाणी तो ऐसी है कि यहाँ बैठे बैठे ही आत्मिक दृष्टि से हमें परम धाम की सैर कराती है। ए बानी इन धाम की ले बैठावत निज धाम, सबको सुख उपजे होए पूरन मनोरथ काम। ये वाणी सबको सुख देने वाली है। ए बानी से होत है नजर पड़े बीच बका। आत्मिक दृष्टि से अखंड परम धाम में हमारी दृष्टि पहुंचाती है यह ब्रह्मवाणी। और कहते हैं ए रसना श्यामा जी की पिलावत रस रब का। यह रसना श्यामा जी की है जो राज्य का रस पिलाती है, अर्थात अक्षरातीत के हृदय में प्रेम और आनंद का जो रस प्रवाहित हो रहा है। क्योंकि राज्य का काम क्या है? राज्य के पास कितने काम है बताइए? लीला रूप में बहुत कितनी भी गिनती करा रहे हैं आप, पर उन सभी लीलाओं के केंद्र में क्या है? हक को काम और कछु नहीं, देवे रूहों लाड़ लज्जत। तो राज्य हमें लाड़ देने के लिए, परम धाम का स्वाद देने के लिए, हृदय में जितना भी उनका प्रेम है, श्यामा जी के माध्यम से, श्यामा जी की इस रसना के माध्यम से सबको वह रस देते हैं, सबको वह आनंद देते हैं। अब कई बार सुंदर साथ को ये प्रश्न हो सकता है कि ये राज्य की वाणी है कि श्यामा जी की वाणी है कि इंद्रावती जी की वाणी, किसकी वाणी है? मूल में तो राज्य ही है, ये वाणी चित दी सुनियो साथ कृपा करके कहे प्राणनाथ। पर इंद्रावती जी के तन से, इंद्रावती जी के माध्यम से, जिसको श्यामा जी का दूसरा तन कहा जाता है, वाणी कहती है ना, रूह अल्लाह दो जामे पहरसी, दूसरी ऊपर मुद्दार। तो श्यामा जी के दूसरे तन से इस ब्रह्मवाणी का अवतरण हुआ है। तो इसमें राज जी ने श्यामा जी को भी शोभा दी है, इंद्रावती जी को भी शोभा दी है, और इंद्रावती जी ने राज जी को शोभा दी है। वैसे मूल रूप से ये वाणी राज जी की ही है। कहते हैं, जो अक्षर को सुध नहीं, जो धाम अंदर की विहार की मजकूर, सो अक्षर को सुध नहीं, जो अंदर का जहूर। अभी थोड़ी देर पहले वैसे हम इस बात को सुन चुके हैं कि परम धाम की लीलाओं का जो वर्णन है, अक्षर को भी पता नहीं है, और जब अक्षर को भी पता नहीं, सो त्रिगुण पास क्यों होए, सो सब इन बानी में सुपने नजर पहुँची सोए। जिसकी सुध न अक्षर को है न त्रिगुण को है, वह सब इस ब्रह्मवाणी में है। और इसे सुनकर इस स्वप्न के कालमाया के ब्रह्मांड में बैठे बैठे हमारी दृष्टि, और हमारी नहीं जीवों की भी दृष्टि, नजर नाबूद जीव की सो सुपने में रल जाए, नींद उड़े उड़त है सुध ना रहे ताए। जो जीव सृष्टि है, जो निराकार में लय होने वाला है, ऐसे नाबूद, ऐसे जीव सृष्टि की दृष्टि भी तीन नाबूद की नजर बीच अखंड पहुँचे। इस ब्रह्मवाणी से जीव सृष्टि की भी दृष्टि अखंड तक पहुँच जाती है। इसी ब्रह्मवाणी को पढ़ करके, इस ब्रह्मवाणी को समझ करके बहिष्ठ के द्वार खुल जाते हैं, अर्थात जीवों को बहिष्ठ अखंड मुक्त स्थान की प्राप्ति होती है। इसी ब्रह्मवाणी से कहते हैं, इन बानी की बरकतें भया जागृत सुपन। इस स्वप्न में ही हमारी जागृति होती है और पहचान काहू ना हुई, पहले पास आई सैयन। इस संसार में किसी को भी अक्षरातीत की पहचान नहीं थी और वह पहचान इस ब्रह्मवाणी के रूप में सैयों के पास, ब्रह्म सृष्टियों के पास आई है। और ब्रह्म सृष्टियों की सानिध्यता से क्या हुआ है? तहां से इस संसार में पसरसी चौदह तबक बढ़ते बढ़ते बढ़ चली, जाए त्रिगुण पहुँची हक। ब्रह्मात्माओं से यह ब्रह्मवाणी फैलते फैलते इस समस्त ब्रह्मांड में फैल जाएगी। कब?
साढ़े तीन सौ साल हो गए वाणी को अवतरित हुए, ज्ञानपीठ को बने हुए सत्रह साल हो गए। हमारे समाज में कहा जाता है कि लगभग लगभग 400 से अधिक मंदिर हैं भारत, नेपाल या अन्य देशों में करके। पर आप जाइए, श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम पन्ना चले जाइए, पन्ना जी के 100 मीटर के रेडियस में जितने घर हैं, क्या उन सबको प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान है? जितने धामी सुंदर साथ हैं उनके अतिरिक्त और किसी को पहचान है? केवल इतना जानते होंगे कि यहाँ कोई प्राणनाथ जी आए थे जिनके साथ ये धामी परिवार के सुंदर साथ आए हुए हैं और ये उनका स्थान है, इतना जानते हैं, इतना मानते हैं। जिस शहर में नवानगर, नौतनपुरी, जामनगर, जहां जागृत बुद्धि की तारतम वाणी का अवतरण हुआ है, आप वहां जाइए, क्या उस मंदिर के 100-200 मीटर के रेडियस में रहने वाले सभी लोग प्राणनाथ जी के स्वरूप पर ईमान लेकर के आए हैं? आप सूरत चले जाइए जहां से जागनी का प्रवाह चला था, क्या उसके आसपास के क्षेत्र में सभी लोग जानते हैं? या हमने जैसे श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ ज्ञान के प्रचार के लिए बनाई गई संस्था, क्या हमारे आसपास के क्षेत्र में, सरसावा को ही ले लीजिए, क्या वहां सब लोग प्राणनाथ जी को जानते हैं? एक हास्यास्पद बात मैं आपको बताऊं कि जैसे हमारे यहाँ सेतिया बाबूजी, जिनको हम राजकिशोर सेतिया जी हैं उनका नाम, जयपुर के हैं और ज्ञानपीठ में बहुत समय तक प्रबंधन की सेवा उन्होंने की है। सरसावा के लोग सोचते थे कि इनका नाम प्राणनाथ है। हम कभी-कभी सरसावा जाते थे किसी काम से, तो कुछ सामान किसी, किसी विशेष दुकान में जाते हैं ना बार-बार, तो जान पहचान थोड़ी हो जाती है। तो हम मान लीजिए कि गौशाला के लिए कोई सामान लेने के लिए गए, तो उनको कह दिया कि गायों के लिए खल चोकर चाहिए एक कट्टा, तो वो, वो तो बोलते थे अभी अभी वो प्राणनाथ जी लेके चले गए। तो हम पूछते थे कौन, तो बोलते थे वो जो स्कूटी में आते थे ना, तो समझ जाते थे कि किनको कह रहे हैं। ठीक है, ऐसी अवस्था थी। हाँ, आज क्योंकि सत्रह साल की अवधि हो गई है तो लोगों को इतना पता चला होगा कि प्राणनाथ ज्ञानपीठ एक संस्था का नाम है, बस इतना ही। इसके अलावा और हमने दावा क्या लिया कि पूरे ब्रह्मांड में हम फैला देंगे।
वाणी में राज्य ने ब्रह्म सृष्टियों को शोभा तो दी कि सो तो दिया मैं तुमको, सो खुले ना बिन तुम, जो मेरी सुध दियो औरों को, तित चले तुम्हारा हुक्म। इस ब्रह्मवाणी की चाबी मैंने दी है और तुम्हारे बिना और कोई इसे खोल भी नहीं सकता है। यदि तुम मेरी सुध किसी दूसरे तक पहुंचाती हो तो वहाँ तुम्हारा हुक्म चलेगा, वहाँ तुम्हारा आदेश चलेगा। ये बात सच है। मिहिर राज जी का अपना एक लौकिक परिवार के अतिरिक्त बाकी जितने पाँच हजार सुंदर साथ थे उनसे कोई ऐसा लौकिक संबंध नहीं था कि उन्होंने सब कुछ श्री जी के नाम पे समर्पित कर दिया। मिहिर राज जी से लौकिक संबंध के चलते नहीं।
यहाँ चिंतामणि जी जैसे हजार शिष्यों के गुरु भी उस चरण में समर्पित हो रहे हैं, लालदास जी भी उसी चरण में समर्पित हो रहे हैं, भैरव जी जैसे सेठ भी उसी चरण में समर्पित हो रहे हैं, छत्रसाल जी जैसे महाराज भी उन चरणों में समर्पित हो रहे हैं। कारण क्या? क्योंकि वो राज्य की सुध दे रहे हैं। पाँचवें दिन की लीला के बाद छठे दिन की लीला में भी जिन जिन परमहंसों ने सुंदर साथ तक वाणी पहुंचाई है, सुंदर साथ ने उन्हें राज्य का ही स्वरूप मान करके उनकी सेवा की है। आप बड़े महाराज जी को देख लीजिए, जितने सुंदर साथ उनके चरणों में समर्पित थे, कोई लौकिक संबंध थोड़ी था, केवल आत्मिक संबंध से कि इन्होंने हमें मूल स्वरूप से जोड़ा है, तो वहाँ उनका हुक्म चलता था। सरकार श्री को देख लीजिए, सरकार श्री के चरणों में भी बड़े-बड़े अधिकारी भी आते थे, जैसे हम श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ के जो सलाहकार हैं हमारे सदगुरु प्रसाद आर्य जी, आर्य साहब के नाम से हम जानते हैं, पूरे यूपी के वह सेक्रेटरी थे, आईएएस अधिकारी। उनके सामने बड़े-बड़े जो जिला अधिकारी होते हैं ना, वो भी बैठने से या खड़े होने से भी कांपते थे, पर
सरकार श्री की आवाज पर वो भी सेवा में पहुँच जाते थे। क्यों? कोई लौकिक संबंध थोड़ी था, कोई ऐसा दबाव थोड़ी था, पर उनके माध्यम से, सरकार श्री के माध्यम से उन्हें राज्य की पहचान मिली, ज्ञान मिली, तो वो भी जा रहे हैं। बड़े बड़े डॉक्टर्स उनके चरणों में हैं, बड़े बड़े उद्योगपति उनके चरणों में हैं। क्यों? कोई लौकिक दबाव नहीं है, केवल आत्मस्वरूप की पहचान कराने से।
बड़े महाराज जी ने कोई ऐसी लौकिक विद्या नहीं पढ़ी है कि डिग्री के दबाव में लोग कि अच्छा इतने पढ़े लिखे लोग हैं या इतने पढ़े लिखे महात्मा हैं, उस वो दबाव भी नहीं था। ऐसा भी नहीं कि बड़े धनाढ़ हैं तो धन से दब करके, नहीं, केवल आत्मिक स्वरूप की पहचान देने मात्र से तित चले तुम्हारा हुक्म का अधिकार उन्हें प्राप्त हो गया। पर पहले अधिकार जो मेरी सुध दियो औरों को, उसका उन्होंने उस कर्तव्य का पालन किया। आज हमारे समाज में प्रचारकों के नाम पर सुंदर साथ हैं काफी, पर हमारा भाव पहले ही ये रहता है कि सुंदर साथ हमें अधिकार दे, सुंदर साथ हमारी बात माने। क्यों माने? यदि आप में योग्यता होगी, यदि आप सुंदर साथ की आत्मकल्याण के लिए कुछ देंगे, समाज को कुछ मिलेगा तभी तो आपकी पूछ होगी। और दूसरा, हम केवल उन प्रचारकों के भरोसे क्यों हैं? उन प्रचारक में हम भी आ जाते हैं। परम धाम में जब वादा किया कि मैं भूलूं तो तू जगाना, तू भूली तो प्रचारक जगाएँगे, ऐसा कोई वादा था? नहीं, एक दूसरे को जगाने का वादा था ना। तो ऐसा तो नहीं है कि आप में से कोई ये दावा करता है कि मैं ब्रह्म सृष्टि नहीं हूं, ऐसा तो नहीं है। जिसके मन में भी ये होता है कि मैं ब्रह्म सृष्टि नहीं हूं, वो चर्चा नहीं सुनता है। पर केवल सुनने से भी काम नहीं होता है। यहां श्री लालदास जी कह रहे हैं कि ब्रह्म सृष्टियों से यह ब्रह्मवाणी जन जन तक पहुंचेगी। अब सवाल यह होता है कि वो शुभ मुहूर्त कब आएगा कि जब ब्रह्म सृष्टियों के माध्यम से ब्रह्मवाणी जन जन तक पहुंचाई जाएगी। ये तब होगा जब हम सुंदर साथ अपने अपने कर्तव्य का पालन करेंगे। और पालन कैसे करना है, वैसे तो इसी बीतक में आगे भी बताया, इससे पहले भी बताया। ये पूरी बीतक ही हमें उन ब्रह्मात्माओं के नक्शे कदम पर चलने के लिए एक रोड मैप है कि हमें ऐसे ऐसे चलना है। वाणी ने जो बताया कि क्या क्या करना चाहिए आत्मा जागृति के लिए, बीतक ने उसी बात को बताया कि कैसे करना चाहिए। अब ये तो हमारे ऊपर है, कोई जबरदस्ती तो नहीं कर सकता। पर हाँ, आने वाले प्रकरण में जिसमें 36 कारखानों की सेवा बताई है, उसमें श्री लालदास जी ने, लालदास जी के माध्यम से श्री राज जी ने जो लिखवाया है वो हम सब के लिए है कि यदि हमें भी किसी मिशन का कार्य करना है तो अपनी अपनी जिम्मेदारी समझ करके अपने अपने विभाग के कार्य को करना होगा। कहते हैं ना, अकेला चना जो है वो भाड़ नहीं फोड़ सकता।
तो सब सभी को मिल करके वो काम करना होगा, ये सेवा करनी होगी, कैसे करनी होगी वो हम अगले प्रकरण में जानेंगे। अब कहते हैं कि इन बानी की बरकतें नींद उड़ी नूर जलाल, ए याद करे सुपन को होए के दिल खुशाल। इस वाणी की कृपा से अक्षर की नींद समाप्त हो जाएगी। इसी वाणी से अक्षर को, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए, अक्षर क्या चाहते हैं कि परम धाम में क्या लीला होती है, वही तो चाहते हैं ना, बाकी तो उनको पता ही है। अब उन्हें वह ज्ञान कैसे मिला? वाणी पढ़ कर के नहीं। अक्षर ब्रह्म कौन से तन में आकर के वाणी पढ़ रहे हैं? नहीं पढ़ रहे ना। इंद्रावती जी के हृदय में अक्षर की सुरता भी है और कलश की वाणी में इंद्रावती जी कहती हैं कि मेरी संगतें ऐसी सुधरी, बुध बड़ी भई अक्षर, तारतम ए सब सुध परी, लीला अंदर की घर। अब उसी तारतम वाणी से उन्हें परम धाम की लीलाओं की सुध हुई और अब जब अक्षर की नींद उड़ेगी तो इस संसार का समापन हो जाएगा। पर अभी कि, किस लिए टिकी हुई है? कयामत का ज्ञान जाहिर हो चुका है, कयामत आ चुका है, ऐसा दावा किया जा चुका है। तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में कहते हैं ना, एक सूर्य उड़ाए के दिए दूसरे तेरहवीं में कायम किए, तो तेरहवीं शताब्दी तक का वर्णन है। अभी चौदहवीं सदी भी चल रही है या समाप्त हो चुकी है लगभग, लेकिन फिर भी क्यों नहीं हो पा रहा है? साथ में राज्य ने यह भी टर्म्स और कंडीशन रखा है कि वैसे तो तेरहवीं सदी में हो जाना चाहिए, पर एक दिन किने न किया मुकर्रर, ताए पहचानो जिन दई खबर। ये कयामत इस दिन होगी, ये निश्चित तो किसी ने भी नहीं किया है। निश्चित कब होगी? जब जिसने कयामत की खबर दी है, सब लोग जब उनकी पहचान कर लेंगे तो समझ लीजिए कि अब कायमी का समय आ गया है। तो ये इस ब्रह्मवाणी की महिमा है। इसी ब्रह्मवाणी से कहते हैं, इन बानी की बरकत मावे न जिमी आसमान, शून्य छोड़ बका पहुंचे सो मोमिन सुन के कान। ब्रह्म सृष्टि इस वाणी को सुनकर शून्य निराकार के मंडल से अखंड में पहुंचती है, जहां पर अब यहाँ फिर वही जो कल चर्चा में बात आई थी उसी को दोहराया जा रहा है कि ब्रह्मवाणी में क्या है, किस तरह से रंगमहल के नौ भौम दसवीं आकाशी का वर्णन है, हौज को सर, यमुना जी, परम धाम के विभिन्न बाग बगीचे जैसे फूल बाग है, नूर बाग है, अन्न वन है, दूब दुलीचा है, ऐसे सभी वहाँ के पशु पक्षियों की शोभा, पशु पक्षियों की लीला, सातों घाट, दोनों पुल, माणिक पहाड़, पुखराज पहाड़, चौबीस हांस का महल, इन सब का वर्णन इसी ब्रह्मवाणी में है। कहते हैं ए सिफत कहाँ लो कहूँ पातशाही परवर दिगार, सो इन बानी बीच में सब सैया जाननहार। अक्षरातीत की महिमा का वर्णन भला कहाँ तक किया जाए, पर अक्षरातीत की पूर्ण सभी महिमा का वर्णन इस ब्रह्मवाणी में स्थित है, जिसे पढ़ करके ब्रह्म सृष्टियाँ जानने वाली हैं। और इस ब्रह्मवाणी को सुनते सुनते श्री जी पौड़ रहे हैं, आंखों में नींद नहीं है, श्री राज पौढ़े सुनत हैं, नींद न आवे नैनन। कछु आंख मिली के ना मिली, फेर सुनत है कान। कभी कभी हल्की सी झपकी लग जाती है, लेकिन फिर वाणी गायन की आवाज़ से उनके, उनकी आंखें खुल जाती है, कान में तो वो चौपाई गूंज ही रही है। और कभी-कभी गायन करते हुए या फिर चर्चा की अर्चा करते हुए कोई हरफ कोई शब्द आगे पीछे हो जाते हैं, तब भी श्री जी उन्हें टोक देते हैं कि इस तरह से ये शब्द आगे पीछे हो गया है। और ऐसा करते करते अब रात्रि के साढ़े चार बजे का समय हो जाता है और अब परम धाम की वृत्त का समय होता है। मुरलीधर जी आते हैं और आकर के नियम अनुसार, और यहाँ नियम का मतलब कर्मकांड नहीं, ठीक है, क्योंकि नियम का एक तात्पर्य कर्मकांड भी होता है, पर वह नियम कर्मकांड है जिसमें भाव तो नहीं है, पर रोबोट की तरह एक सिस्टम सेट कर दिया, इतने बजे जाके करना है तो करना है, वो कर्मकांड है। यदि हृदय में भाव है और नियमबद्ध रूप से करते हैं तो वह दृढ़ संकल्प है। तो मुरलीधर जी आते हैं और स्वरूप कहते हैं, स्वरूप का वर्णन करके सब सुंदर साथ को प्रणाम करते हैं। उसके बाद अब सब सुंदर साथ उठते हैं। उस समय क्योंकि पाँच हजार की जमात है, ऐसा तो नहीं कि सब एक काम करेंगे एक साथ। कोई सुंदर साथ उस समय सो रहे होते हैं, कुछ उठ करके अपनी देह क्रिया करने लगते हैं। और अब लालदास जी अपनी सैया छोड़ करके जहां वो बैठे हुए थे मंगल आरती के लिए आते हैं। मंगल आरती के समय सुंदर साथ निष्ठाबद्ध रूप से आते हैं। और यहाँ केवल आरती नहीं होती, जैसे हम सुख को निधान जय जय सुख को निधान इतना कह देते हैं, यहाँ केवल आरती नहीं होती है। अब परम धाम की वृत्त का वर्णन होता है। सबसे पहले हंसा भाई एक सुंदर साथ हैं, उनके घर से ये परम धाम की वृत्त कहने का चलन शुरू हुआ था। उसके बाद लालदास जी ने वह सेवा ली और फिर बाद में प्रत्येक दिन एक एक सुंदर साथ इस वृत्त को कहने की सेवा लेते हैं। कभी वृंदावन जी के घर में ये सेवा चलती है। वृत्त किसे कहते हैं?
परम धाम की 25 पक्षियों की जो लीला है, घटनाक्रम है, उन लीला के क्रम को वृत्त कहा जाता है। जैसे सामान्य रूप में वृत्त मतलब मतलब सर्कल होता है ना, कि एक बिंदी से हमने शुरू किया और घुमा करके पुनः इसी, उसी बिंदु में पहुँचे, उसको वृत्त कहा जाता है। तो जैसे प्रातः उठने से लेकर के दिन भर की सारी लीला का वर्णन किया, सुबह तक का एक वृत्त वो भी हो गया, और दूसरा परम धाम की किसी एक पक्ष से शुरू करके पूरे 25 पक्षियों में घूम करके वहाँ तक का वर्णन करना, ये भी वृत्त कहलाता है। तो इस तरह प्रतिदिन इस वृत्त को कहने की प्रक्रिया चलती है और वहाँ केवल मौखिक रूप से कहा नहीं जाता है, वर्णन करने वाला तो एक है। जैसे इसको ऐसे समझ लीजिए कि हम सब सुंदर साथ चितवनी करने के लिए कोई ना कोई ऑडियो लगा करके बैठते हैं ना एकाग्रता के लिए। इसी तरह से एक सुंदर साथ उस वृत्त को कहते हैं, बाकी सब सुंदर साथ उसको आधार मान करके चितवनी करते हैं, अपनी सुरता को उन उन पक्षों में लेके जाते हैं, उन उन शोभाओं में, लीलाओं में लेके जाते हैं। और यही लीला कब तक चली? ग्यारहवीं सदी के अंत तक, अर्थात लगभग सत्रह सौ पैंतालीस तक। तब तक की तो ये लीला निरंतर चलती रही। उसके बाद भी कुछ वर्षों तक, जब तक मिहिर राज्य के तन से जागने की लीला चल रही थी, तब तक ये चली। उसके बाद धीरे धीरे क्या कहते हैं, अज्ञा रही जोलों रही, दिल बड़ो चाह धरे, फिर ठंडे पड़ते गए, कहे लाल अंग ठरे। उसके बाद धीरे धीरे सुंदर साथ ठंडे पड़ते गए। ठंडे पड़ने का मतलब वह जो जोश था, वह उत्साह था, वो कम होता गया, समाप्त होता गया और बाद में लगभग बंद ही हो गया। आज धीरे धीरे पिछले लगभग 25-30 वर्षों के निरंतर प्रयास से चितवनी की प्रक्रिया समाज में प्रचारित हो रही है, प्रसारित हो रही है। मैं स्वयं भी इसका प्रत्यक्षदर्शी अपने आप को मानूँगा कि जब मैं पहली बार पन्ना जी गया था, उस समय की अवस्था में और पिछले साल जब गया उसकी अवस्था में बहुत अंतर है। पहली बार जब मैं गया तो वहाँ सब सुंदर साथ केवल प्रणाम करने वाले, चंदन तिलक लगा करके प्रसाद लेकर के परिक्रमा करते हुए बाहर निकलने वाले होते थे। धीरे धीरे बीच में ऐसा समय आया कि नया नया कैमरा निकला, व्हाट्सएप और इंटरनेट का ज़माना हुआ, शुरू हुआ, तो उस समय फिर थोड़ी आदत बदली, तो दर्शन के साथ में अब सेल्फी लेने की प्रक्रिया बढ़ी। और पिछले तीन साल से लगभग मैं देख रहा हूँ कि जब भी हम गुम्मट जी के अंदर प्रवेश करते हैं, वहाँ पचासों सुंदर साथ आंख बंद करके चितवनी में बैठा हुआ पाया जाता है। ये एक सकारात्मक शुभ संकेत है, पर केवल पचास की संख्या से तो काम नहीं चलेगा। जिस समय पूरा ब्रह्म चबूतरा आंख बंद करके चितवनी करने वाले सुंदर साथ से भरा होगा, तो उस समय हमें समझना चाहिए कि अब वास्तव में जागनी का, आत्म जागृति का दौर तीव्र रूप से चल पड़ा है।
पुनः जब यही ग्यारहवीं सदी वाला दौर जब दोबारा आएगा तो समझ लीजिए कि ये दूसरे तेरहवीं में कायम किए वाली बात हो जाएगी। वैसे तो तेरहवीं सदी समाप्त हो गई, पर समझ लीजिए कि वो कयामत की घड़ी है। अब आगे कहते हैं कि बहुत खुशहाल होत है, सुन धाम विरत प्रात, उठ बैठे सेजिया पर कानों सुने विख्यात। श्री जी प्रातः सुंदर साथ के मुखारविंद से उस वृत्त का वर्णन सुन करके अत्यंत प्रसन्न होते हैं, खुले कान से ध्यानपूर्वक सुनते हैं और उस समय श्री जी के लिए कुछ सुंदर साथ काढ़ा लेकर के आते हैं, दालचीनी, अदरक, लौंग, इलायची इत्यादि मिश्रित, और उसको ग्रहण करते हैं। फिर वृत्त का वर्णन करने के बाद, एक तो जैसे मैंने दो प्रकार के वृत्त बताई ना, एक तो पूरी दिनचर्या की, परम धाम के अष्ट प्रहर के लीला का वर्णन किया जाता है, और दूसरा शोभा का वर्णन किया जाता है। अब एक बार वृत्त कहने के बाद अब शोभा का वर्णन करते हैं कि धाम की गिरद कह के फिर अंदर बैठे चारों चौक उल्लंघ के पहुंचे पांचवें चौके। पूरे परम धाम की परिक्रमा का वर्णन किया जाता है। उसके बाद रंग महल में प्रवेश कराया जाता है सूरता को, और जिसमें चार चौक का मतलब यहाँ चार चौरस हवेली और पांचवी गोल हवेली, जहाँ पर हम सब की परात्म विराजमान है, जहाँ बीच में कंचन रंग का सिंहासन है जिसमें युगल स्वरूप विराजमान है, और जिनको घेर करके साथ गिरदवाए घेर के बैठे चबूतरे भर उन उनकी शोभा का वर्णन किया जाता है। उसके बाद दूसरी तीसरी भूमि का कल, क्योंकि उसका पूरा वर्णन कर चुके हैं तो मैं इसलिए दोबारा नहीं दोहरा रहा हूँ समय के अभाव के चलते। तो दूसरी भूमि से लेकर के नौवीं भूमि दसवीं आकाशी तक का पूरा वर्णन करते हैं। फिर बाहर की पहले नज़दीकी परिक्रमा का, फिर उसके बाहर ही जितनी भी परिक्रमा है आठों सागर से लेकर के बड़ी रांग की संपूर्ण शोभा का वहाँ पर वर्णन किया जाता है। और वृत्त कहने के बाद अब कहते हैं ए संक्षेप विरत का एक एक कहया सुकन, इशारे में, संकेत में, संक्षेप में वृत्त के एक एक शब्द को मैंने वर्णित किया। विस्तार इत बहुत है, सब ठौर पावे मोमिन। वैसे तो चर्चनी का विस्तार तो बहुत है, यहाँ जो पंद्रह बीस चौपाइयों में बता दिया है, श्री लालदास जी ने बड़े वृत्त में पूरा वर्णन किया है इसी विषय को समावेश करते हुए, एक एक गिनती से लेकर के लीला की। इसी तरह से आप युगल दास जी के वृत्त को देखिए, जवाहर दास जी के वृत्त को देखिए, पूरे परिक्रमा को देखिए, चर्चनी का विस्तार पूरा है।
पर यहाँ संकेत में उन्होंने वर्णन किया और इस तरह वृत्त सुनते सुनते अरुण उदय, सूर्योदय हो जाता है। श्री महामती कहे, ए मोमिनो, ए आठों पहर की बीतक, अब स्वरूप साथ को देते है, सो कहूँ शोभाहक। ये श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम में सुंदर साथ ने श्री जी को साक्षात अक्षरातीत धामधनी मान करके जो आठों प्रहर में रिझाया था, उसकी बीतक का वर्णन कर रहे हैं। और उसके बाद अब लगभग दस वर्षों तक ऐसी लीला होने के बाद क्या कह रहे हैं, अब स्वरूप साथ को देते हैं। महामती जी के हृदय धाम में पांचों शक्ति विराजमान है। तन मिहिर राज जी का है, उस तन को शोभा मिली हुई है, पर आगे छठे दिन की लीला प्रारंभ होनी है। उसमें उन्होंने सारी शोभा किसको दी? ब्रह्म सृष्टियों को। क्या कहते हैं? दिल मोमिन के आए के अर्श कर बैठे खसम, अब हुक्मे द्वारा खोलिया, लिया अपने हाथ हुक्म, दिल मोमिन के आए के अर्श कर बैठे खसम। ब्रह्म सृष्टियों को उन्होंने अब शोभा दी। ब्रह्मात्माओं के धाम हृदय में विराजमान तो वो अनादिकाल से अनंत काल तक हमेशा ब्रह्म सृष्टियों के हृदय में हैं, पर उन्होंने शोभा दी, जागनी की शोभा हम ब्रह्म सृष्टियों को दी है। इस तरह अष्टप्रहर की बीतक समाप्त होती है। हम सुंदर साथ ने संक्षेप में ही सही पर इतना समझा कल परसों की और आज की चर्चा में कि किस भाव से, किस पहचान से सुंदर साथ ने श्री जी को रिझाया है। जिस दिन हमारे अंदर भी श्री जी के लिए, श्री प्राणनाथ जी के लिए उतना ही भाव आएगा, हमारे अंदर उतनी ही पहचान आएगी, तो हम आत्म जागृति के पथ पर आगे बढ़ेंगे। यदि हमारे मन में अभी भी यही है कि प्राणनाथ जी तो संत हैं, कवि है, कोई गुरु हैं या किसी के भक्त हैं, किसी के शिष्य हैं, तो हमारी आत्म जागृति नहीं हो सकती। अब आने वाले प्रकरण में छत्तीस कारखानों की सेवा है। कारखाने मतलब विभाग, ये मैनेजमेंट है। कई बार आज के हिसाब से देखा जाए, आज की जनरेशन के हिसाब से, तो लोगों को लगता है कि अध्यात्म का मतलब केवल चंदन करके, तिलक करके या फिर पाठ इत्यादि कर लेना या फिर आंख बंद करके बैठे रहना, अपने आराध्य इष्ट का नाम जपते रहना, केवल यही अध्यात्म है। पर आध्यात्मिक क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें व्यक्ति के बहुमुखी प्रतिभा का विकास होता है। आप ज्ञानपीठ में ही इसका उदाहरण देख सकते हैं कि ज्ञानपीठ में जैसे जो बिल्कुल नए विद्यार्थी आए हैं, मैं उनकी तो बात नहीं कर रहा, पर यहाँ दो चार साल रहने के बाद इन्हीं विद्यार्थियों में से भी कई विद्यार्थी ऐसे हैं जो ड्राइविंग भी करते हैं, बार्बर का काम भी करते हैं, कटाई का, बालों की कटाई का काम भी करते हैं, खेती भी जानते हैं। एक ही विद्यार्थी कंप्यूटर का काम भी करते हैं, वीडियोग्राफी में रिकॉर्डिंग भी करते हैं। आप उनसे कम से कम दो से तीन भाषा में, कम से कम बात कर रहा हूं, दो से तीन भाषा में आप उनसे बात भी कर सकते हैं। अच्छी से अच्छी फोटोग्राफी भी कर लेते हैं, उस की हुई फोटोग्राफी की एडिटिंग भी कर लेते हैं। आज बाहर के दुनिया में कॉरपोरेट वर्ल्ड जिसको कहा जाता है, ऐसी दुनिया में यदि इतना टैलेंट किसी व्यक्ति में हो तो लाखों रुपए का पैकेज वो कमा सकता है। और इतनी प्रतिभा के लिए वर्षों की ट्रेनिंग लगती है। पर ज्ञानपीठ में ऐसा माहौल है, ऐसी परिस्थिति है कि यहाँ आकर के व्यक्ति हर दिशा में ट्रेंड हो जाता है, बहुमुखी प्रतिभा का विकास हो जाता है, कोई अलग से डिग्री की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि लालदास जी कहीं पर मैनेजमेंट की शिक्षा लेने के लिए एमबीए करने थोड़ी गए थे किसी बड़ी सी यूनिवर्सिटी में, पर सेवा करते करते उन्हें इतना अनुभव है कि उन्हें पता है कि पाँच हजार की जमात को कैसे संभाला जाए। उन्होंने क्या किया, विभाग बांट दिया। आज के समय में भी तो क्या किया जाता है, एचआर होता है, ठीक है, और इसके साथ में मैनेजमेंट की टीम होती है। मैनेजमेंट में भी अलग-अलग डिपार्टमेंट बनाए होते हैं, ठीक है। कम्युनिकेशन का डिपार्टमेंट अलग होता है, आईटी डिपार्टमेंट अलग होता है, फिर साफ सफाई का विभाग अलग होता है, कैटरिंग का अलग होता है, बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं ना हर संस्था में। लालदास जी कहीं पर डिग्री लेने के लिए नहीं गए हैं, पर वो उनमें अनायास ही विकसित हो गया है सेवा करते करते। अब क्योंकि पाँच हजार की जमात है, सुंदर साथ को समस्या न हो, इसीलिए उन्होंने छत्तीस विभाग बनाए हैं। उनमें विशेष विशेष विभाग की बात करते हैं। सबसे पहले तो ये जो सेवा थी व्यवस्थापन की, मैनेजमेंट की सेवा, एक सुंदर साथ है गरीबदास, उनके जिम्मे थी पन्ना जी से पहले। जब रामनगर में पहुंचे तो गरीबदास जी ने श्री जी से कहा कि श्री जी साहब, मुझसे ये सेवा सही तरीके से नहीं हो पा रही है, तो ये सेवा किसी और को दिया जाए। और लालदास जी को वो सेवा दी गई। और उसके बाद बीच में लालदास जी को श्री जी ने औरंगज़ेब के पास भेजा था, उस समय फिर किसी और सुंदर साथ ने वे सेवा संभाली। वृंदावन नाम की एक सुंदर साथ है, उन्होंने ये सेवा संभाली। फिर जब लालदास जी वापस आए तो उन्होंने इसे देखा। चूँकि लालदास जी एक बहुत बड़े व्यापारी भी थे, व्यापार को संभालने का, व्यवस्थापन का उनका अनुभव भी था और पाँच हज़ार सुंदर साथ की सेवा करते करते वह जो गुण है और अधिक विकसित हो गया है। तो उन्होंने छत्तीस विभाग बनाए, जिसमें से मैं कुछ कुछ विभागों का नाम ले रहा हूँ। जैसे श्री बाईजीराज जी के लिए वस्त्र इत्यादि लाने की सेवा है। आवश्यकता पड़ने पर जो आवश्यक वस्तुएँ हैं उनकी पूर्ति के लिए लालदास जी ने वो सेवा स्वयं ही ले ली कि ये सेवा मैं करूँगा। अनाज, साग सब्ज़ियाँ, मेवा, मिठाई, हरड़, त्रिफले में जो हरड़ आता है, ऐसे वस्तुओं की जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति के लिए एक अलग विभाग उन्होंने बना दिया। उसके बाद कुछ सुंदर साथ तो ऐसे हैं जो गृहस्थी हैं, कुछ सुंदर साथ उसमें विरक्त रहे हैं। उनके लिए रुई, सूती, बर्तन और सगुण निर्गुण जो वस्त्र हैं, उन वस्त्रों को लाने की जो सेवा है वो भी लालदास जी ने स्वयं की। उसके बाद लिखने की सेवा है, अलग-अलग विभागों का लेखा जोखा करना है कि कितना सामान आया है, कितना देना है, कितना सामान लाना बाकी है। तो ये जो सेवा है ये घनश्याम जी किया करते थे। संत दास जी हैं, माणिक जी हैं, कल्याण जी हैं, ये खजाने की देखरेख की सेवा करते हैं। मतलब आज के हिसाब से देखा जाए तो कैशियर की सेवा कह सकते हैं। इसी तरह से सुंदर साथ को, श्री जी को कपड़ा देने की जो सेवा है वो मकरंद जी किया करते हैं। कुछ समय तक ये सेवा नारायण दास जी ने की है। इसी तरह से एक विभाग है कि यदि किसी को पत्र लिखना है, पत्र लिखने के लिए कागज़ की आवश्यकता पड़ती है। आज की तरह ये तो ये नहीं कि सस्ते में कहीं भी कब कागज़ मिल जाते हैं, उस समय तो कागज़ भी हर जगह पर नहीं मिलते थे और फिर स्याही उसकी अलग होती थी, लेखनी की व्यवस्था अलग होती थी। तो ये सारी व्यवस्था करने की सेवा एक जिम्मे थी। ऋतु के अनुसार यदि गर्मी की ऋतु है तो पन्ना जी के परिसर को, गुम्मट जी बंगला जी के परिसर को सुगंधित इत्र इत्यादि छिड़क करके, क्योंकि गर्मी में क्या होता है, उमस की वजह से, चिपचिपाहट की वजह से दुर्गंध रहती है, उसमें मक्खियाँ आती हैं, तो वैसा न हो, इसलिए सुगंधित इत्र इत्यादि रखने की जो सेवा है वह गंगाराम जी किया करते हैं। गर्मी में एक घास पाई जाती है जिसको खस भी कहा जाता है, खसखस या फिर सरकंडे होते हैं, गार्डर भी कहा जाता है किसी किसी जगह पे। तो उनको ला करके बांस की फट्टियों को काटा जाता है और उसके बीच में, बांस की कमचियों के बीच में उन सरकंडों को लगा करके, जैसे आज के हिसाब से देखा जाए तो जो कूलर होता है, कूलर में पीछे घास फूस तैयार किया जाता है ना, घास फूस लगा करके उसको गीला किया जाता है, वैसे ही बड़े पैमाने पर उसकी व्यवस्था की जाती थी और ये सेवा करते थे ओका, गंगाराम, कृष्णदास, दयालदास आदि सुंदर साथ। उसको खस की दीवार कहा जाता है। पुराने समय में जो घास फूस की घरें होती थी, आज भी किसी किसी जगह पे गांव में होती थी। उसको तैयार क्यों किया जाता है कि घास फूस की दीवार बनाई जाती है, उसमें सुगंधित जल छिड़का जाता है, तो वहाँ से जो हवा गुजरेगी आज की कूलर के सिस्टम की तरह ठंडे और सुगंधी हो, सुगंधित होते हुए गुजरेगी। इसी तरह से यदि बढ़ई का काम पड़ता है तो मोहनदास जी हैं, हीरामन जी हैं, ये सेवा करते हैं। और उसमें सुतली डोरी, क्योंकि कमची को बांधा जाता है, उसको लाने की सेवा बुलचंद जी, मोहन जी करते हैं। बंगले में क्योंकि सुंदर साथ रात को सोए हैं तो बिस्तर बिछा करके सोए हैं, अब यदि जल छिड़कना है तो बिस्तर उठ-, उठा करके छिड़कना पड़ता है, तो उसकी सेवा इनायत खान, भगवान दास, गंगाराम इत्यादि किया करते हैं। इसी तरह से श्री जी जब तक लेटे हुए हैं तब तक श्री जी को पंखा झलने की सेवा, पंखे से हवा करने की सेवा चार सुंदर साथ करते हैं, जिसमें वल्लभ जी हैं, शंकर जी हैं, संत दास है, गंगाराम है, बिहारी दास हैं, ऐसे चार पांच सुंदर साथ उस सेवा को करते हैं। इसी प्रकार लालदास जी, मुकुंद दास जी, निर्मल दास जी, गोविंद दास जी, ये सब प्रसंग परिस्थिति के अनुसार यदि कोई सुंदर साथ शामिल नहीं होते हैं तो वो भी मौका देख करके उस सेवा में शामिल होते हैं। गुलाब के इत्र को शीशे में भर करके रखने की जो सेवा है वो हकीकत खान करते हैं और सब जगह पे आवश्यकता के अनुसार छिड़कने की सेवा गंगाराम जी करते हैं। इसी तरह से श्री जी को, क्योंकि गर्मी की ऋतु का वर्णन चल रहा है, महीन वस्त्रों को ला करके पहनाने की जो सेवा है, क्योंकि वल्लभ दास जी उस सेवा को किया करते हैं, उन्होंने अलग-अलग स्थानों से खोज खोज करके महीन वस्त्रों को ला करके सेवा की।
और इसी तरह से महावजी भाई पोरबंदर से उस समय आए होते हैं और स्याही तथा पत्र जिनका मैंने थोड़ी देर पहले ही वर्णन किया, उनको लाने की जो सेवा है और आवश्यकता पड़ने पर पत्र इत्यादि लिखने की सेवा महावजी भाई करते हैं। इस तरह से 36 कारखानों का उन्होंने संक्षेप में वर्णन किया और गर्मी के दिनों की सेवा का भी उन्होंने वर्णन किया और आखिर में क्या कहते हैं? आसबाई इन समय लागत है चरण। आसबाई अर्थात लालदास जी की आत्मा की पहचान श्री जी ने उस रूप में की थी। तो सारी व्यवस्थाओं पर वो दृष्टिपात करते हैं, सभी व्यवस्थाओं को वो देखते हैं कि कहीं कोई कमी तो नहीं है, क्योंकि व्यवस्थापक का काम क्या होता है? देखिए, व्यवस्थापकों के लिए एक वाक्य आप हमेशा याद रखिए कि शरीर दौड़ाने से पहले दिमाग दौड़ाओ, सब ठीक हो जाएगा। ये एक डायलॉग है व्यवस्थापकों के लिए। व्यवस्थापक हर जगह पर जाकर के स्वयं ही शारीरिक परिश्रम करे, उसको व्यवस्थापक नहीं कहते। जहाँ आवश्यकता है वहाँ करना भी चाहिए। मान लीजिए कि एक उदाहरण के लिए गाय का बछड़ा खुल गया और असमय गाय का बछड़ा खुल करके जाके दूध पी रहा है। कोई सुंदर सा जिनकी व्यवस्थापन की सेवा है वो जाए, या फिर कोई दूसरी सेवा है। मान लीजिए कि मेरी चर्चा करने की सेवा है, मैं जा रहा हूँ, मैंने गौशाला में देखा कि अच्छा ये तो बछड़ा जो है दूध पी रहा है और सारा पी जाएगा, इससे दो नुकसान है, बछड़े का भी स्वास्थ्य खराब होगा, पेट खराब होगा और आगे सुंदर साथ को भी दूध नहीं मिलेगा। पर मैं सोचूं कि नहीं, मेरा काम तो चर्चा करने का है, मैं सत्यम को ढूँढने जाऊंगा, मैं आदित्य को ढूँढने जाऊंगा कि गौशाला की सेवा उनकी है, तो ये सेवा नहीं है। जहां शरीर की आवश्यकता है शरीर चलाने की, वहां शरीर चलाया जाए, जहां मस्तिष्क चलाने की आवश्यकता है वहां मस्तिष्क चलाया जाए। मैनेजमेंट का काम क्या होता है? जैसे एक मशीन है, मशीन के यदि 100 अलग-अलग पार्ट्स हैं तो सभी पार्ट्स का अपना अपना महत्व है। उसमें दो रुपए में आने वाली कोई स्प्रिंग होगी, उस स्प्रिंग का भी महत्व है, नट बोल्ट स्क्रू का भी अपना महत्व है और उसके इंजन का भी अपना महत्व है। मैनेजमेंट का काम क्या है? यदि एक स्क्रू नहीं है तो उस स्क्रू की व्यवस्था करें, एक स्प्रिंग नहीं है तो उस स्प्रिंग की व्यवस्था करें, और यदि केवल स्प्रिंग और स्क्रू है तो बाकी मशीन की व्यवस्था करें। ये मैनेजमेंट का काम है।
ये जो संपूर्ण मिशन है, संस्था एक मशीन की तरह है। कोई भी संस्था या कोई भी संगठन या संस्था का मतलब ऐसा नहीं कि बिल्डिंग बनी हुई है तो संस्था है, कोई भी संगठन ही एक तरह की संस्था है, दोनों में कोई भेद नहीं है। तो संगठन भी एक मशीन की तरह है। इसमें जिसका आइडिया होता है, जिसकी बुद्धि होती है, वह इंजन की तरह है। पर अकेले इंजन से थोड़ी कार्य चलता है। उसके लिए तो जैसे मान लीजिए गाड़ी है, उसमें इंजन का अपना महत्व है, स्टीयरिंग का अपना महत्व है, ड्राइवर का अपना महत्व है, उसमें फ्यूल ईंधन का अपना महत्व है, हर चीज़ का महत्व होता है ना। इसी तरह से कोई भी संगठन होता है, उसमें बुद्धिमान लोगों की बुद्धिमत्ता का अपना महत्व है, उसको लागू करने वाले सुंदर साथ की सेवा का अपना महत्व है, जितने लोग क्रिएटिव आइडियाज लेकर के आते हैं उनके आइडिया का अपना महत्व है, पर साथ में जो शारीरिक परिश्रम करने वाले लोग हैं उनके शारीरिक परिश्रम का अपना महत्व है, जो उसके लिए फंड रेज करते हैं उनकी आर्थिक सेवा का अपना महत्व है। इनमें से किसी भी एक चीज को हटा देंगे तो संगठन ठप हो जाएगा। केवल आइडिया ही आइडिया मिलते जाएं, उस पर काम करने वाले कोई ना हो तब भी काम नहीं होगा। लोग तो हैं पर आइडिया नहीं है तब भी काम नहीं होगा। लोग भी हैं, आइडिया भी है पर फंड नहीं है तब भी कार्य नहीं होगा। लोग भी हैं, आइडिया भी है, फंड भी है पर करने का मन नहीं है, मतलब भावना नहीं है तब भी काम नहीं होगा। चारों कार्यों का अपना अपना महत्व है और इन चारों कार्यों के अलग-अलग कार्यकर्ता होंगे। ये चार कार्य गाड़ी के चार पहिए हैं, इनमें से एक पहिया निकाल दिया जाए तब वो भी वो गाड़ी नहीं चल सकती। तो लालदास जी ने इस चीज के महत्व को समझा है। जागनी का कार्य मूल रूप से तो राज्य ही कर रहे हैं, महामती जी के हृदय धाम में विराजमान होकर के उन्होंने सेवा की जिम्मेदारी लालदास जी को सौंपी है और लालदास जी ने इस चीज़ को अच्छे से समझा। जो सुंदर साथ जैसा कर सकता है उससे ऐसा ही करा रहे हैं। मैनेजमेंट का तात्पर्य आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि जहाँ सुई का काम आए वहाँ सुई से कार्य करें, जहाँ तलवार का काम आए वहाँ तलवार से कार्य करें, वो ये मैनेजमेंट है। जहाँ कंजूसी करनी पड़े वहाँ कंजूसी करें, जहाँ खर्च करना पड़े वहाँ खर्च करें, ये मैनेजमेंट है। मैनेजमेंट का तात्पर्य केवल पैसा बचाना मैनेजमेंट नहीं होता और पैसा बहाना भी मैनेजमेंट नहीं होता। सही जगह पर बहाना और सही जगह पर बचाना ये मैनेजमेंट का कार्य होता है। और ये उस समय लालदास जी ने दिखाया। आज चाहे ज्ञानपीठ का मैनेजमेंट हो, चाहे हमारी जितने भी संगठन है उन सब का मैनेजमेंट हो, उन सबको इससे सीखने की आवश्यकता है। एक बार इस एक उदाहरण से मैं इस बात को समझाना चाहूँगा। स्वामी जी आ रहे हैं तब तक के लिए ही मैं इस प्रसंग को थोड़ा लंबा कर रहा हूँ।
कहा जाता है कि महाभारत का युद्ध शुरू होने से पहले सभी लोग अपने अपने लोगों से, परिचित लोगों से सहयोग मांगने के लिए जा रहे थे। तो जो धन का देवता है वो कुबेर जी को कहा जाता है। हो सकता है कुबेर एक पद हो, क्योंकि रामायण काल में भी एक कुबेर का वर्णन आता है। तो ये एक दंत कथा भी हो सकता है, क्योंकि मैंने महाभारत में इस प्रसंग को पढ़ा नहीं है, पर एक समझने के लिए कि अर्जुन, भीम और कृष्ण जी कुबेर के पास सहयोग लेने के लिए गए। जिस समय कुबेर के दरबार में गए थे तो वहाँ कुबेर क्या कर रहे थे जानते हैं? महल में किसी जगह पर सरसों के दाने बिखरे हुए थे, बहुत सारे, काफी सारे। वो हमारे लिए काफी सारा है, पर कुबेर के लिए तो वो क्या है, एक बाल के नोक के बराबर भी नहीं उसके हिसाब से। पर वो क्या कर रहे हैं कि हाथ में थोड़ा थोड़ा ऐसे पानी ले रहे हैं और ऐसे चिपका रहे हैं उस सरसों में, तो थोड़ा चिपकता है ना पानी में। फिर उस सरसों को एक कट्टे में डाल रहे हैं, चिपके हुए सरसों, क्योंकि वैसे तो सरसों उठाना मुश्किल होता है। ऐसे करते हुए जब उठा रहे हैं तो भीम ने अर्जुन कृष्ण जी के कान में कहा कि इतने से सरसों का तो ये सरसों की तो कंजूसी कर रहा है, ये हमें क्या सहयोग देगा। कृष्ण जी ने कहा कि नहीं रुको, यहाँ तक आए हैं तो मांगने का कार्य तो करें, देना ना देना उसके हाथ में। कृष्ण जी ने सहयोग की इच्छा व्यक्त की कुबेर जी से, तो उन्होंने कहा कि जितना चाहिए आपको ले जाइए, आपके रथ में जितना भर करके लेके जा सकते हैं आप ले जाइए, भर करके पूरा दे दिया। अब भीम आश्चर्यचकित हो रहे हैं कि इतने कंजूस ने इतना कुछ कैसे दे दिया। अब रथ में क्योंकि बहुत सारा सोना चांदी इत्यादि भरा हुआ है, आगे थोड़ा सा 10-20 कदम ही लेकर के बढ़े थे कि रथ का पहिया मिट्टी में धंस गया। तो क्या किया कुबेर ने कि जो सरसों उन्होंने इकट्ठा किया हुआ था उस सरसों को पहियों के नीचे उन्होंने गिरा दिया। तो क्या होता है, जैसे घोड़े थोड़ा आगे खींचते हैं तो पहिया थोड़ा सा आगे बढ़ता है, लेकिन भार के कारण पीछे जैसे ही आता है, क्योंकि सरसों के तो दाने हैं, वो उस जगह को भर देते हैं, और क्योंकि वो चिकने भी होते हैं तो फिसल करके उस जगह से रथ का पहिया आगे बढ़ जाता है। ठीक है, तो कृष्ण जी ने समझाया भीम को कि देखो, उन्होंने जहाँ उठाया वो अमीर है, इसका तात्पर्य ये नहीं है कि बर्बाद कर देंगे, पर सही जगह पर काम आया ना, सही जगह पर प्रयोग किया, तो ये मैनेजमेंट है, ये व्यवस्था है। हम सुंदर साथ को भी जहाँ आवश्यकता पड़े वहाँ मितव्ययी भी होना चाहिए। मितव्ययी मतलब सोच समझ करके खर्च करने वाले। लेकिन जहाँ सेवा की बात आए तो वहाँ दिल खोल करके, जैसे एक तामसी सखियों का प्रसंग आता है ना कि राज्य ने बुलाया तो सोचना ही नहीं कि परिणाम क्या होगा। इसी तरह जहाँ सेवा की बात आए वहाँ हम दिल खोल करके खर्च कर सकें, ऐसा भी होना चाहिए। दोनों पर्सनैलिटी हमारे अंदर होनी चाहिए। ये मैनेजमेंट है। अब लालदास जी वो सारी व्यवस्थापन संभाल करके आते हैं, श्री जी के चरणों में, धामधनी के चरणों में प्रणाम करते हैं और उनकी सेवा से प्रसन्न होते हुए क्या कहते हैं, श्री राज हेत कर बुलावत प्रसन्न होए के मन। लालदास जी की सेवा से प्रसन्न होकर के श्री जी उन्हें प्रेममयी शब्दों से बुलाते हैं। अब आगे कह रहे हैं, श्री महामती कहे सैयन को ए सेवा के कहे साथ। अब तक मैंने सेवा करने वाले सुंदर साथ का यहाँ पर वर्णन किया। यहाँ ते ही खड़े रहे जाके धनिये पकड़े हाथ। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। तो सेवा में कौन खड़ा होता है? जिसका हाथ राज्य पकड़ते हैं। अब यहाँ दो बात होती है, देखिए पकड़ने की बात दो रूपों से आती है, इसको बड़े ध्यान से सुनना और समझना। एक कि माया हमें छोड़ती नहीं है, अर्थात माया ने हमें पकड़ रखा है, और राज्य हमें पकड़ते नहीं है। दो बात आती है ना, है कि नहीं? माया हमें नहीं छोड़ रही ऐसा ही तो बोलते हैं ना, और राज्य हमें नहीं पकड़ रही है बोलते हैं। चूंकि हमसे सेवा नहीं हो पा रही और चौपाई कह रही है कि यहाँ ते ही खड़े रहे जाके धनिये पकड़े हाथ। अब यहाँ दो विरोधी बातें हो रही है। वास्तविकता क्या है? माया को हमने पकड़ा है। कैसे? कि किसी गांव में एक घर में माँ और बेटे रहा करते थे। एक साधु उस गांव से गुजर रहे थे तो देखा कि उस घर के बाहर सब लोग रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। साधु भी पहुंच गए कि पता नहीं किस दुख में लोग फंस गए हैं। वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक बच्चा, जो बच्चा है उस घर का, उस घर के खंबे को इस तरह से लॉक करके पकड़ करके बैठा हुआ है और चिल्ला रहा है कि ये खंबा मुझे छोड़ नहीं रहा है। माँ भी कह रही कि मेरे बेटे को खंबा नहीं छोड़ रहा है। उस गांव के लोग भी कह रहे हैं कि अरे रे रे बेचारा इतना छोटा बच्चा था और खंबे ने पकड़ लिया, इतना अच्छा बच्चा था, हम सबकी बात मानता था। सब कह रहे हैं कि खंबे ने बच्चे को पकड़ रखा है।
सारे मूर्ख।
हमारी तरह। तो साधु तो समझ गए कि देखते ही मामला क्या है। उन्होंने पूछा कि, उन्होंने कहा कि मैं छुड़ा दूँगा, बस बताओ कि इस बच्चे को क्या पसंद है। बोले कि ये बच्चा ना अभी बेर का मौसम है तो बेर इसको बहुत अच्छे लगते हैं। महात्मा जी ऐसे अंजलि में भर करके बेर लेकर के आए और उस बच्चे को दिया। जैसे ही बेर दिया उसने खंबा छोड़ दिया और बेर लेने के लिए हाथ कर दिया। ठीक है, तो माया ने हमें ऐसे ही पकड़ रखा है। ठीक है, अब राज्य हमें बेर नहीं, बेर में तो कुछ खटास की संभावना है, राज्य हमें वह मधुरता, वह मधुर आनंद दे रहे हैं, पर हमारी अंजलि उस तरफ नहीं जा रही। हमने मुट्ठी कर रखी ऐसे पीछे कि हम तो नहीं दे रहे। और हम क्या कहते हैं कि राज्य आपने हमारा हाथ नहीं पकड़ा है। राज्य ने तो यहाँ तक भी किया कि हाथ भले ही हम नहीं दे रहे, राज्य हमारा पीठ पकड़ रहे हैं कि चलो कुछ भी मैं पकड़ लूं अपने तरफ से, वो पूरा कर रहे हैं, पूरी आशिकी निभा रहे हैं। पर हम उस पीठ को भी छुड़ाना चाहते हैं कि कहीं वापस माया में हम जाएँ। और फिर कहते हैं कि यहाँ ते ही खड़े रहे, जाके धनिये पकड़े हाथ। राज्य हाथ पकड़ने के लिए हमेशा हमारी तरफ हाथ दे करके तैयार है, पर चूँकि वो चाहे तो जागनी नहीं कर सकते क्या? कर सकते हैं ना, पर हमने भी तो दावा किया है ना, उन्होंने मौका दिया है। ब्रज में नहीं पहचाने, रास में भी वैसी अवस्था थी, जागनी के ब्रह्मांड में अब तक भी नहीं पहचाने, फिर भी उन्होंने कहा कि जो पीछे तुम दोस्ती करो तो भी मेरे सच्चे यार, बाद में भी कर लो तब भी मैं मान लूँगा, लेकिन बाद में करते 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 साढ़े तीन सौ साल हो गए। छठे दिन की लीला शुरू हुए, लगभग साढ़े तीन सौ साल होने वाले हैं, और इतने में भी हम राज्य से दोस्ती नहीं कर पा रहे हैं और हम दोष देते हैं कि राज्य हमारा हाथ नहीं पकड़ रहे हैं। अब वो समय आ गया है, वैसे तो कब का आ चुका है, लेकिन कहते हैं ना जब जागो तभी सवेरा, अभी भी जाग जाएँ तो देरी वैसे तो हो ही चुकी है, पर कहते हैं कि ओखली में सिर दे दिया है तो मुसल से क्यों डरना। कहते हैं कि जलेबी की तरह टेढ़ी हो गई है जिंदगी, तो क्यों ना चाशनी में डूब करके मजा लिया जाए। भले ही देरी हो गई है कोई बात नहीं, पर कम से कम अब भी हमारे पास ये अवसर है कि इस बीतक से शिक्षा लेकर के अपने कर्तव्य को पूरा करें, जैसे अष्ट प्रहर की सेवा में उन सुंदर साथ ने किया। वैसे तो जब पहली बार मैंने सुना, मुझे पता नहीं था कि दो महीने की भी बीतक होती है। मैंने स्वामी जी के ही मुख से सुना कि इस साल दो महीने की बीतक है। तो दो तरह के विचार आए मन में कि हर बार एक महीने की बीतक करते आए हैं, इसी बीतक वही है, चौपाई वही है, कितना ही कर लेंगे दो महीने में, क्या क्या प्रसंग करेंगे। एक भाव ये था नकारात्मक, सकारात्मक भाव ये था कि कभी-कभी हमें कुछ प्रसंग छोड़ देने पड़ते हैं, वो नहीं छोड़ने पड़ेंगे, हम और अधिक विस्तार पूर्वक सुंदर साथ से बात कर पाएंगे, समझा पाएंगे। और दो महीने की बीतक होगी, ऐसा करते करते समाप्त भी हो गई। और कुछ ऐसा हुआ कि आखिरी दिनों में तो हमें पहले की तरह एक महीने की बीतक की तरह अष्ट प्रहर को संक्षेप में समाप्त करना पड़ा। हाँ, पर फिर भी मुझे लगता है कि श्री देवचंद्र जी की खोज से लेकर के, इंद्रावती जी के प्रेम और विरह से लेकर के, उस समय के उन ब्रह्मात्माओं के, उन ब्रह्म मुनियों की सेवा भावना से हमने जो कुछ भी सीखा और अभी अष्ट प्रहर की लीला से जो कुछ भी सीखा, इसके आधार पर यदि हम अपनी अपनी सेवा करने के लिए तैयार होते हैं तो जागने का कार्य बहुत ही तेजी से होगा। महामती श्री लालदास जी ने अपने तरफ से तो कह दिया कि यहाँ वही खड़े रहे जाके धनिये पकड़े हाथ, पर हम राज्य की तरफ हाथ तो बढ़ाएं। अब ये हमारे ऊपर है कि हम कैसे बढ़ाते हैं। हमारे पास राज्य ने तन से सेवा करने का विकल्प दिया है, धन से सेवा करने का विकल्प दिया है, बौद्धिक रूप से ज्ञान की सेवा करने का विकल्प दिया है। ऐसे बहुत सारे विकल्प हैं। तो हम अपनी अपनी सेवा संभालें, तभी हमारा बीतक सुनना, और इस वर्ष ने इससे पहले भी हमने जितनी बीतक सुनी है वो सफल सार्थक सिद्ध होगा। यदि हमें इस वर्ष की बीतक से भी कोई परिवर्तन नहीं आया है, हम जस के तस ढाक के तीन पात की तरह हैं, तो फिर अगली बार भी सुन लें, दो महीने की जगह पर पूरे साल भर व्याख्यान करते रहें, फिर भी उसका कोई लाभ नहीं होगा। तो हम अपने अपने तरफ से जागनी के संदर्भ में जितना प्रयास कर सकते हैं, चाहे वो स्व आत्म जागृति हो, चाहे दूसरे सुंदर साथ की जागृति हो, उसके लिए प्रयास करें। और इसी प्रयास के क्रम में हमारे श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ के ही सुंदर साथ हैं। संपूर्ण श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ परिवार की तरफ से पूज्य स्वामी जी को एक भेंट उपलब्ध करा रहे हैं, एक भेंट दे रहे हैं, और ये है जिसकी सूचना, जिसकी जानकारी यहाँ पर देते हुए मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि आप सब सुंदर साथ ने पूज्य स्वामी जी के द्वारा लिखित एक छोटी सी पुस्तिका है। भले ही पुस्तिका छोटी है, पर उसमें जो भाव है हमें झकझोर देने वाले और श्री प्राणनाथ जी की पहचान कराने वाले हैं। उसका नाम है श्री प्राणनाथ महिमा। श्री प्राणनाथ महिमा नामक उस पुस्तिका का लगभग सभी सुंदर साथ ने पढ़ा ही होगा मुझे लगता है, उसका 300 भाषाओं में अनुवाद हुआ है। वाणी का 133 भाषाओं में अनुवाद किया, इसकी जानकारी तो सभी सुंदर साथ को थी, पर हमारे श्रेयस जी ने श्री प्राणनाथ महिमा को 300 भाषाओं में अनुवाद किया है। वैसे तो 300 से भी कुछ अधिक भाषाएं हैं, पर किसी में हो सकता है कुछ टेक्निकल समस्या हो, पर 300 भाषाएं निश्चित हैं जिनमें प्राणनाथ महिमा का अनुवाद किया गया है। जो उनके मन में यह भाव था कि बीतक की पूर्णाहुति में पूज्य स्वामी जी को भेंट किया जाए। अब चूंकि मेरी तरफ से जो बीतक की चर्चा थी उसकी भी भेंट इस वर्ष की मैं कर चुका हूं। पूज्य स्वामी जी से मैं आग्रह करूंगा कि इसी बीतक के समापन के संदर्भ में हम सब सुंदर साथ को संबोधित करें। Pranam Ji. श्री महामत कहे सैयन को, ए सेवा के कहे साथ, यहाँ ते ही खड़े रहे, जाके धनिये पकड़े हाथ, जाके धनिये पकड़े हाथ। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सतगुरु महाराज। Pranam Ji.